अवे विद्याती मिद्रों 10.3 गाउं जातीय लक्षानों इटले के आव समय दर्म्यान नाना जातीय लक्षानों मा पण फेरफार जुआ मले छे जेम के आपने आगल अभ्यास करी चुक्या छिए के सुक्रपिन तेमाच अंडपिन प्रजनन अंग छे ते जन्नियों जेवाके एलेके सुक्र पिंड नर्मा जुवा मले चे औने अंड पिंड माधामा जुवा मले चे आ समय दरुना वस्था दर्म्यान आ प्रजनन अंगोनो विकास थाई चे औने प्रजनन क्रग्रियामाटेक सक्षम बने चे आ दरुना वस्था दर्म्यान सुक्र कोसो औने अंड कोसो ने उत्पन्न करे चे यववना रंब मा एटले के यववना अरंब मा चोकरियोंना स्तननो विकास थावा लागे चे तथा चोकराओना जहरा पर वाल उगवा लागे छे, एटले के दाडी मुझ उगवा लागे छे, आ लक्साणों चोकरियोंने चोकराओती अलक पाडे छे, आवा लक्साणोंने गउन जाती ये लक्साणों कहे छे, एले के जाती प्रमाणे लक्साणों मा फिरफार थाई छे, एले के छोकरा होय तो तेमना मा दाडी मुझ ने वाल उगवा लागे छे, छोकरियो होय तो तेमने जाती प्रमाणे विकास थवा लागे छे चोकर्यों नी छाती परपण वाड उगवा लागे छे, चोकरा आने चोकर्यों बन्ने नेवगल मा तेम जांग नी उपन नी तरफ अत्वा प्यूबिक विस्तार मा वाड उगे छे बुजो अने पहली बन्ने जानवा मा गे छे के यववना रम मा थदा आ बदलावनी सरुवात कोण करे छे, तो तरुना वस्ता मा थदा आ बदलाव अंतस्त्रावो द्वारा नियंत्रीत होई छे, इटले के जे उम्मर प्रमाणे होर्मोंस मा चेंजी स्थता होई, तो ते प् अंतस्त्रावी तंत्रो द्वारा उत्पन्न करवामा आवे छे, यववना रम्बनी साथे ज सुक्रपिंड नर अंतस्त्राव अथवा टेश्टो श्टे रन्नो निर्मान चालू करी दे छे, आ अंतस्त्राव छोक्रावो मा बदलावनू काराण छे, जेना विसे हम्राज अ जेना थी स्तन विक्सित थाई जाई छे, दूद्स्त्रावी ग्रन्थियो स्तन नी अंदर विक्सित थाई जाई छे, आ अंतस्त्रावो ना उत्पादननो नियंत्रण एक अन्य अंतस्त्राव द्वारा थाई छे, जे पिट्ट्यू टरी ग्रन्थी मा थी उत्पन्द थाई छे आरी ते नोर अने मादा बन्ने मा जाती यह गाउं जाती यह लक्षाणों मा फेरफर आवे छे त्यार बाद 10.4 प्राजन अनिंग कार्यों नी सरुवात कर्मा मा अंतस्त्रावों नो फाडो प्रजनन प्रिया माटे ना जे अंतस्त्रावों नो फाडो छे तेना विसे अपने विगतवार समझावे छे के अंतस्त्रावी ग्रंथियो अंतस्त्रावने सीधा रुधीर मा रिसिधाच थालवे छे जे ना थी ते सरीर ना विशिष्ट भाग अथवातो लक्सयांक स्थड सुधी पोँची सके लक्सयांक स्थड अंतस्त्राव साथे प्रतिक्रिया करे छे आपना सरीर मा अनेक अंतस्त्रावी ग्रंथियो के नलिका विहिन ग्रंथियो छे सुक्र पिंड टेमज अंड पिंड जातिय अंतस्त्रावो ने उत्पन्न करे छे तमें हमलाज अभ्यास करेो के आ अंतस्त्रावो गाउन जातिय लक्षानों माटे जवाब दार छे जातिय अंतस्त्रावो पन पिट्यूटरी ग्रंथी द्वारा स्त्रावीद अंतस्त्रावना नियंत्रणमा होई छे आकरूती 10.3 मा आपणे जोई सु पिट्यूटरी ग्रंथी अनेक अंतस्त्रावो उत्पन्न करे छे तो कई ग्रंथी अनेक अंतस्त्राव उत्पन्न करे छे तो पिट्यूटरी ग्रंथी तेमाज पिट्यूटरी ग्रंथी सु करे छे तो पिट्यूटरी ग्रंथी अनेक अंतस्त्राव उत्पन्न करे छे जेमाथी एक अंतस्राव अंडपिंड मां अंड़कोस तेमज सुक्रपिंड मां सुक्रकोसोना परिपकवने नियंत्रीत करे छे इतले के पिट्यूटरी ग्रंथी नू महत्वाचे के जेमाथी ते एक अंतस्राव अंडपिंड मां जे माधामा होई छे अंड कोस तेम अज सुक्र पिंड जे नरमा होई चे ते सुक्र कोसो ना परिपकवने नियंत्रित करे छे पिट्ट्यू टरी ग्रंथी माथी स्रावीत अंतहस्त्राव प्रजनन अंगोने टेस्टोस्टेरन एटले के नर्मा तथा इस्ट्रोजन एटले के माधामा उथपन्न करवा माते प्रेरीत करे छे रूदीर प्रवाहमा मुक्त थाई छे तथा सरीर ना विभिन भागो एटले के लक्षियांक स्थाल सुधी पोँचे छे 19 आरंब दर्म्यान सरीरमा परिवर्थनोंने उत्ते जीत करेचे 19 आरंब इटले कै किसोरा वस्तामा अने तरुना वस्तामा सरीरमा अने के नाना मुटा जातीय लक्षानोंमा फिर फार जुवा मलेचे अने व्यक्ति बालक माथी एक यवान अने यवान ना आरंब मापग मुखे छे अने ते युवान बने छे आकरूती 10.3 व्यक्ति ना प्रजनन अवदी नो प्रारंब छे जियारे व्यक्ति प्रजनन क्षम्ता प्राप्त करे छे परंदु ते जानवा मागे छे के सु प्रजनन अवदी एक वार सरू थाई जाई पछी जीवन पर्यंत चालू रहे छे के अमुक समये ते पूर्ण पन थाई छे तो आपडे पन ते विशे समझिये टोपिक्स 10.5 मनुष्यमा प्रजनन कार नी अवदी एले के मनुष्य सजीव माजे मनुष्य चे तेमा प्रजनन कार एटले के प्रजनन समय नी अवदी एटले के समय प्रजनन कार नो समय कई अगे टलास ना टाइम सुधी नूँछे तेना विशे अबडे समझिये ज्यारे तरूरोना सुक्रपिंड तथा अंडपिंड जन्नियों उत्पन्न करवा लागे छे त्यारे ते प्रजनन योग्य थाई जाई छे जन्नियोंनी परिपकवता तेमज उत्पादननी क्षमता पुरूसों मा स्त्रियोंनी सर्खामनिये वधारे होई छे स्त्रियों मा प्रजनन अवस्थानो प्रारम योव नारम 10-12 वरसनी उम्मर्ती थाई जाई छे तथा साम अन्यरी ते 25 इस्ती 50 वरस्नी उम्मर सुधी चाल्या करे छे येले के प्रजनन ख्षावस्थानों जे प्रासमय छे ते 10 ती 12 वरस्ती लईने 25 इस्ती 50 वरस्नी उम्मर सुधी छे यवव नारंबदी अंड कोसो परिपकाव थावा लागे छे अंड पिंडों मा एक अंड कोस परिपकाव थाई छे तथा लगबग 28 विस्ती 30 दिवसोना अंतराल पर कोईपण एक अंड पिंड ध्वारा मुक्त थाई छे जेना थी ते अंड कोस परिपकाव थाई छे तथा लगबग 28 विस्ती 30 दिवसोना अंतराल पर कोईपण एक अंड पिंड ध्वारा मुक्त थाई छे आ समयमा गर्भासाईनी दिवाल जाडी थाई जाई छे जेना थी ते अंड कोस ना मुक्त थाया बाद युगम नजनेक रहन करी सके जेना फल स्वरूपे घर्भ धारन थाई छे जो अंडकोस्तनु फलन न थाय तो तेवी स्थिती मां अंडकोस्त तथा गरभासाईनु मोटूस्तर तेमाद त्यानी रुधिर्वाहिनियों साथे तुटवा लागे छे जेनाथी स्त्रियों मा रक्तस्त्राव थाई छे जेने रुतुस्त्राव अथ्वा रजोस्त्राव केवा मा आवे छे रुतुस्त्राव लगबग 28-30 दिवस मा एकवार थाई छे पहलो रुतुस्त्राव यववना रंबनी सरुवात मा थाई छे जेने रजो दर्सन कहे छे लगबग 45-50 वरसनी उमरे रुतुस्त्राव थवानू बंध है जाए छे रुतुस्त्राव बंध है जवानी ग्रियाने रजो निव्रुत्ति कहे छे रारंब मा रुतुस्ताव चक्र अनियमिध होई शके छे तथा तेने नियमिध थवामा केटलोक समय लागे छे पहेली कहे छे के स्त्रीमा प्रजननकालानी अवधी रजो दर्सन्थी रजो निव्रुत्ती सुधीनी होई छे सूते साच्चु कहे छे रुतुस्त्राव चक्रनु नियंत्रण अंतस्रावध्वरा थाई छे आ चक्रमा अंड कोस्नु परिपकव थाउ तेनु मुक्त थाउ गर्बासैनी दिवालनु जाडू थाउ तेमज पलन न थवानी स्थितीमा तेनु तुटवू वगेरे तेमा सामेल छे जो अंड कोस्नु फलन थाई जाई छे तो ते विभाजन करे छे तथा गर्बासैमा विकास थावा माटे स्थापीत थाई छे चेनो तमे अगावना प्रक्रन नौमा अभ्यास कर्यो छे हवे आपने प्रावरूती 10.673 लिंग निश्चियन के विरिते थाई छे तेना विसे समझिये में मारी मम्मी औने मारी काकी ने वाद करता सामद्या छे के मारी पित्राई बेन ने बाड़क आवानू छे ते छोकरा ने जन्मा आपसे के छोकरी ने जन्मा आपसे तेनी चर्चा त्यहों करता आता मने ए जान्मा ने उस्तुक्त उस्तुक्ता छे के ए नक्की के विरिते थाई छे के फलित अंडकोस छोकरा तरीके विकास थासे के छोकरी तरीके तो छोक्रों के छोक्री बॉय और गल क्यारे जन्मले चे तेना विसे आपने समझिये फलीत अंडकोस अथवा युगमन अजमाज जन्मले नार बाड़क ना लिंग निस्यन माटे नो संदेश होई चे आ संदेश फलीत अंडकोस मा दोरी जेवी सवन अचना अथवा तो सवन रंग सुत्रों मा हाजर थाई चे प्रकरण आठने याद करो के रंग सुत्रों प्रत्यक कोस ना कोस केंद्रमा आवेला होई चे बधाज मनुष्यना कोसो ना कोस केंद्रमा तेवी सवन रंग सुत्रों आवेला होई चे तेमा थी बे रंग सुत्र एटले के एक जोड एक जोड होई एटले बे नंग होई लिंगी रंग शुत्र होईछे एतले के नर रंग सुत्र जैने X तेमज 2 रंग सुत्र कहीचे 2 रंग सुत्र एक जोड 2 एतले के 2 रंग जे X अने 2 रंग सुत्र तरीके ओडखाईचे ज्यारेस त्रियो मां बे एकस रंग सुत्र ज आवेला होई छे नर मां एले के पुरुस मां एकस आने वाई रंग सुत्र छे ज्यारेस त्रियो मां बे रंग सुत्र एकस ज होई छे ज्यारे पुरुसमा एक X रंग सुत्र तथा एक Y रंग सुत्र आवेल होई छे जनन कोसो एटले के सुक्रकोस अथवा अंड कोसमा रंग सुत्रों नी एक जोड होई छे एटले के बे नंग होई छे अफ अलित अंड कोस मां अम्मेशा एक एक्स रंग सुत्र आवेलू होई छे परन्तु सुक्र कोसो बै प्रकारना होई छे एटले के मादा मां मात्र एक्स प्रकारनुज रंग सुत्र होई छे जारे नर्मा एक्स अने वाय रंग सुत्र इतले के बे